तो गाइज आ चुके है एक और नई वीडियो के साथ में तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं android mobile के लिए सबसे best live streaming application के बारे में जिससे कि आप live stream कर सकते हो अपना gameplay यूट्यूब पे 60 fps with an overlay जिया overlay तो सब application आपको देता है अभी तक के android में सबसे best feature लाया है इस app ने जिसमें आप हर mobile जो भी जिसने भी applications है अगर आप उसमें overlay add करते हो तो उसमें overlay जो है वह आपका थोड़ा सा video को cut कर देता है मतलब नीचे का video आपका थोड़ा साथ हो जाता है बट इस application के मदद से आ यह करते है इस video को शुरू without any further delay और इस application के पारे में सब कुछ जानता है तो जैसे कि देख सकते है इस application का नाम है Starscape और मैंने इस इंस्टॉल कर रहा है मैं इसे खुद भी live streaming करता हूँ तो जैलिए इस open कर लेता है और इस के live streaming वगर कैसे करता है और इस में overlay कैसे set करता है व आपको अपना account जो है वो select कर लेना है और उस से login कर लेना है तो फिलाल आप login हो जाओगे तो इसके बाद आपको screen live camera live भी आप कर सकते हो camera से और record भी कर सकते हैं आपिकेशन के मदद से फिलाल जैसे की हम लोग देखता है हम लोगों को screen live करना है तो हम लोग इस वाले page पे आ चुक है और अगर लेफ्ट वाले left swipe करते हो तो यहां पे आपको widgets में तीन options मिल जाते हैं overlay images and text का फिलाल इन दो options का कोई काम नहीं है हम लोगों काम है सिर्फ और सिर्फ overlay का तो overlay पे हम लोग आ जाते हैं फिलाल यहां पे मेरा already सब कुछ set करा हुआ है तो पहले यहां पे इसको remove कर जाता है ताकि आपको properly सही से explain कर सके तो फिर जब जब भी आप अपना account यहां पे खोलोगे new account तो आपको यहां पे कुछ ऐसा interface देखने को मेलेगा तो simply आपको करना किया है और background वाले option पे चले जाना है बैक्ग्राउंड वाले option पे जाकर थोड़ा सा नीचे scroll करते हो तो यहां पे from photos का option आ जाता है तो फेले आप फोटोस में जाकर आप अपना custom overlay जो है आप उसको select कर सकते हो जिसे कि मैं अपना जो custom overlay है उसको कर लेता हू सेलेक्ट हो गया मेरा custom overlay select तो फिलाल आपका overlay है जैसे कि आप देख सकते हो यहां पे आ चुका है विट आपको प्रॉपर ली आपका वीडियो भी कट नहीं होना सिए तो उसके लिए आपको यहां पे आना होगा वीडियो वाले option पे और वीडियो वाले option पे आकर आपको यह तो जैसे कि आप इसको ऐसे आइजस्ट कर ले तो सिंपल है बहुत ही जादा सिंपल है यहां पे आप जैसे की लेख सकते हो यहां पर आपको सब कुछ काम हो चुका है बस आप overlay आइड करो बैक्राउंड में जाकर फोटो से और उसके बाद आप overlay करने के बार वीडियो को ज जाता है अपने home screen पे मतलब इस app के home screen पे और यहां पर ready टाप करता है तो साथी साथ आपको यहां पर पूछता है कि आप कौनसे platform पे live stream करना चाहता है तो simply हम लोग YouTube पर करने बाल है तो YouTube पर next कर देता है यहां पर यहां पे पे जायाता है यहां पर आपना title description और डाल सकते ह में आप जाके यहां पर अगर आपको 60 fps में live streaming करना है तो आप 720 मतलब quality कोई भी resolution कोई भी रहने देना लेकिन आपको 60 fps के लिए minimum bit rate जो है वह 8 Mbps का होना चाहिए definitely minimum 8 Mbps का आपके पास resolution मतलब bit rate जो है वह मतलब set होना चाहिए ताकि आप 60 fps में YouTube पे live stream कर सबोगों तो फिला सब्सक्राइब करने के बाद आप सिंप्ली यहां से स्टार्ट करने के बाद आपको लाइब जो है वह आपका स्टार्ट लाइब स्टार्ट हो जाएगा तो फिलाल it is as easy आप देख सकतो बहुत easy है इसको इसको इस्तेमाल करना और साथी साथ सबसे best feature इसका लगा मेरे को आपका overlay वाला system कि आपका video भी पूरा आएगा और साथी साथ आपका जो है वह मतलब overlay भ लाइगा तो फिलाल आज के वीडियो में पस इतना ही मिलते हैं आप लोगों किसी next video में अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना अगर और पसंद आई है तो साथी आपने दोस्तों को साथ भी शेयर कर सकते हो और चैनल को बिस्ट्राइब बिल्कुली मत मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक कार गुडबाई एंड श्टेश एड्ट वीडियो